एक ऐसा बिजनस में 40-50% का प्रॉफिट है, कोई स्टॉक रखना नहीं है और लंबे समय तक आप अपार पैसा कमा सकते हैं एक बार इन्वेस्टमेंट लगेगा हाई फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्टर अमित्माईश्वरी, बिजनस ट्रेनर, कॉर्पर्ट ट्रेनर, मोटिवेशनल स्पीकर और सीओ, मैं टास ओवर्सिज लिमेटेड आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में फ्रेंट्स बहुत सार लोगों ने हमसे एक प्रश्ण पूछा किसर आपने फ्रेंचाइजी बिजनस के बारे में तो बता दिया पर ये बताएं कि किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी या डिलर्शिप लेते समय कौन कौन सी बातों को ध्यान में रखना चाहिए वैसे भी किसी बिजनस को स्टार्ट करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है कि अगर आपको उस बिजनस में एक्सपिरियंस नहीं है नौलेज नहीं है तो आप फ्रेंचाइजी के लिए या डिलर्शिप के लिए उस कंपनी को कंटाक करें उससे टाइप करें और बिजनस दूरूरी है अगर इन बातों को हम ठीक से समझ ले तो हम यह निर्ने ले सकते हैं कि किस कंपनी की फ्रेंचाइजी या डिलर्शिप किस इंडस्ट्री में लेनी चाहिए तो चलिए इसी विशापर हम बात करते हैं हाव तो गेट फ्रेंचाइजी और डिलर्शिप अब किसी आप फूड से रेटेड इंडस्ट्री में जाएं आप लाइफ स्टाइल से रेटेड इंडस्ट्री में आप चूज किजिए कि आपको किस तरह की इंडस्ट्री में जाना है आज हर इंडस्ट्री में बहुत सारी सक्सेस्फुल कंपनी अपने सक्सेस के फार्मूले को पेले शिप माध्यम से शेयर करे हैं तो पहला सेलेक्षन हो गया कि हम किस इंडस्ट्री में जा कर 1 कर अच्छय आप करना है कि में अब कर सकते हैं तो कंस्ट्रक्षन Induição से ृधियर कर सकते हैं आप सीमेंट मानेफक्टरिंग से लिए बिजनस कर सकते हैं सीमें ट्रेडिंग से लिए बिजनस कर सकते हैं या आप और ऐसे बहुत सारे प्रोडक्स हैं जिसमें आप डील कर सकते हैं तो इंडस्ट्री और प्रोडक्ट पहले इसका सेलेक्शन करें उसके बाद आप इंडृट्स प्रोडक्टि कर लिए। इंडस्ट्री में पूराइं देस्टिम करों प्रोडक्ट कों करें क्यूंकि इतनी बेशलेक्सिंद्स को किस इन्वेस्ट्मेंट से आप शुरू करना चाहते हैं क्योग उनके की कि collectors किसी भी बीज़नस को शुरू करने के लिए एक clinical आगर बिजनस की ओप्रेशनल कॉस्ट को क्या है उस बिजनस को अगर रहन करते हैं तो पर मन्त कितनाओ बना रहे हैं तो 40-50 रुपे महिने खरचा होगा बड़ा शोरूम बना रहे हैं 57 लाग रुपे मेना खर्चा होगा और exclusive शोरूम बनाने 25 से 50 लाग रुपे पर मंद तक खर्च हो सकता है आपको देखना है कि आप कौन सा 25% 4-5% कुछ businesses में profit का ratio बहुत बड़ा होता है लेकिन product का price कम है मालो 10 रूपे का product है और profit ratio जो है 30 परसेंट है 3 रूपे है तो यहाँ पर बड़ा इंपारेंट है कि product का price ticket क्या है उसमे profitability कितनी है next future growth possibility क्या है friends हर business की ने grow possibility है बहुत सारे businesses अपने पीक पर चल रहे हैं और भविश्य में उनमें डिमांड जो है वो कम होती चली जाएगी जैसे डिजल बेज्ड इंजिन जो है वो आने वाले समय पर आपसुलेट हो जाएंगा उट आफ मार्कीट हो जाएंगे तो ईवी इलेक्ट्रोनिक वीकल जो है उसकी डिमांड बढ़ने वाली है तो मैं एक एक ग्जांपल को रूप मैं आपको बता रहा हूं कि फ्यूचर ब्रोथ पॉसिबिलिटीज क्या है उस बिजनस में कितना कॉम्पिटीशन है कई बार बिजनस में कॉम्पिटीशन इतने डेवल पर होता है कि हाईली प्रॉफिटेबल होने के बाद भी आप डिसकाउंट दे देकर कस्टमर को अपनी पॉकेट से आप सारा प्रॉफिट डिसकाउंट में छोड़ देते हैं तो कॉम्पिटीशन के वैसे आप कमा ही नहीं पाते और इतना भी नहीं कमा पाते कि आपरेटिंग कॉस्ट पूरी कर सके उसके बाद आपको देखना है क कि उस बिजनस में कितना स्टॉक रिक्वाइड है फ्रेंट्स बहुत सारे ऐसे बिजनस हैं जहां पर मेटीरियल को सेल करने के लिए आपको बहुत अदिक स्टॉक करना पड़ता है और जैसे ही ट्रेंड चेंज हुआ वह प्रोड़क्ट मार्कीट से अप्सुलेट हुआ य आपकी पैमेंट टंस इंड कंडिशन्स क्या है आपको मैटीरियल पैमेंट ऋन डिलीवरी मिलता है या एडवांस मिलता है यहां पेंडंट अensor सर्टन टाइम मिलता है तस दिन पंदरा दिन 20 तिन थीन महीने ऐसे भी बिजनस देखेंगे 34 महीने की पैमेंट डिली रहती है आपको ये भी देखना है, क्योंकि पेपर में तो आपने पैसे कमा लिए, जब बुक्स आप देखेंगे तो बहुत प्रॉफिट है, लेकिन पैसा आपके पास है नहीं क्यों, क्योंकि आपने उधार दिया हुए, और एक समय ऐसा आता है कि बहुत सारे लोगों का जो उधार क पैसा है ना, वो बेट डेट में निकल जाता है, तो देखने में प्रॉफिट हो रहा है पर ग्रोथ आपकी होनी रही, इसलिए जरूरी है किसी भी बिजनस में डिलर्शिप या फ्रेंचाइजी आप करना चाहते हैं, तो इन सभी पॉइंट्स को अच्छे से स्टडी करें, जब आप बहतर तरीके से स्टडी करेंगे, तब ही आप सही निर्णा ले पाएंगे कि मुझे उस कंपनी की डिलर्शिप या फ्रेंचाइजी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, इसके लाबा अगर आप एक ऐसे बिजनस की अपॉर्चुनिटी ढूंड रहे हैं, जिस ही सोचकर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया था, आज हम बात करेंगे एक ऐसे बिजनस की जिसमें फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी बहुत अदे का है, और वो बिजनस क्या है, मेटास ओवर सीज लिमिटेड कंपनी का ब्रैंड मेटास लाइफ स्टाइल, जिसमें हम ल से लकडी भी आसानी से उपलब्द नहीं होगी, तो कहने का मतलब कहीं न कहीं, कभी न कभी किसी न कहीं चीज़ को लेकर आसा बैंड जरूर लगाएगी, कि लकडी का इस्तिमाल काम होगा है, जैसे प्लास्टिक का यूज लगातार घटता जा रहा है, गौर्मेंट बाउं भी बहुत ज़र होते हैं, गाड़ियों की तरह है, जैसे गाड़ी में अगर ज़रा सा डेंट हुआ, आपने रिपेंट करा दिया, आपका मन बर गया उस कलर से अपने कलर चेंज करा दिया, ठीक उस तरह से 5000 से अधा कलर ऑप्शन है, इको फ्रेंड लिये, मतलब स्टेलने स प्रोड़क्ट होता है, तो कंजूमर ऐसे प्रोड़क्ट को लेना चाहता है, जहां वेल्यू फॉर मनी हो, अब मेन बात जो है, कि आप अगर स्टेलने स्टील मडूल किचिन की फ्रेंचाइज या डिलर्शिप लेते हैं, तो वन टाइम इंवेस्टमेंट है, एक बार पैस बनवाया, और उस डिजाइन के अधार पर मेट्रियल बनाया जाएगा, इसका मतलब आपके पास कोई रेडी स्टॉक नहीं है, तो इसका मतलब स्टॉक में आपका किसी तरह का कोई इंवेस्टमेंट नहीं लग रहा है, हैंड्रेड परसेंट एडवांस मनी, यह जो बिजन होने वाला होगा, मतलब भेजने से पहले, बिफोर डिस्पैच, बैलेंस फिफ्टी परसेंट पेमेंट देगा, और मेटेल डिस्पैच हो जाएगा, मतलब हैंड्रेड परसेंट आपको एडवांस पेमेंट मिलने वाली है, हाईली प्रॉफिटेबल बिजनस है, क्यों? क्य क्योंकि इस तरह के बिजनस के सेटप को लगाने के लिए बहुत मूटा इंवेस्टमेंट लगता है, इसलिए स्मॉल स्केल बिजनस ओनर है, या स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का मालिक है, वो तुरंत इस इंडस्ट्री में घुश नहीं पाता है, क्योंकि क्यापिटल का बेर क्लाइंट होते हैं मतलब आप प्रीमियम के लिए काम करें प्रीमियम क्लाइंट के लिए काम करें यहां यहां तक कि लीड जनरेशन के लिए भी कंपनी बहुत रही सपोर्ट देती है तो इसलिए कहते हैं 100% सपोर्ट सिस्टम है एक बार शोरूम बनाओ और निश्यंत हो जाओ सेल आएगी बनाने से लगाने का सारा काम कंपनी की रिस्पॉंसिब्लेटी है तो यह है मेटास ओवर्सीज लिमिटेड कंपनी का ब्रैंड मेटास लाइफस्टाइल जिसमें हम मडूलर केचिन बात्वम वैनेटीज वाडरोब्स और स्टील इंटियर से बने प्रोडक्ट से रिलेटेड हम काम करते हैं अब उस बिजनस में क्या highly profitable है येस उस बिजनस में one time investment है येस उस बिजनस में zero stock required है येस मतलब किसी तरह का कोई stock नहीं चाहिए और भविश्य में growth की संभावनाई है से येस और इसमें highly profitability है येस ये सारे गुंड इस बिजनस में पाए जाते हैं इसमें अगर आप डिलर्शिप करना चाहते हैं तो सबसे पहले एरिया रिक्वाइड तीन सो से पांसो स्क्वार फिट का एरिया आपके पास होना चाहिए चाहें वह अपका ओन हो आपका अपना हो या रेंटिड हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता और वैसे भी हमारी कंपनी के 80 परशन चाहदा शोरूम ज एक शोरूम में अगर आप डिलर्शिप खोलते हैं तो इंवेस्टमेंट आती है बारा से पंद्रा लाग रुपे कंप्लीट आपका डिस्प्ले हो गया इंटीर हो गया बहुत सारी चीज़ें जो शोरूम पर लगती हैं आप मैटास ओवर्सीज लिमिटेड के लाग रुपे आज के टाइम पर हमारे शोरूम सतर लाग रुपे से एक करोड रुपे तक की इंवेस्टमेंट के शोरूम भी बने हुए पर मैं आपको बेसिक रिकॉर्ण बता रहा हूं अगर आप फ्रेंचाइजी करते हैं 35-40 लाग का इंवेस्टमेंट है और मैंने कहा सब्सक्राइब यह एक ऐसी इंडस्ट्री है जो हाइली प्रॉफिटेबल है फाइन अगर आप मेटास लाइफ स्टाइल स्टेलने स्टील मोडल लोकेशन का बिजनस शुरू करना चाहते हैं ऐस फ्रेंचाइज या डिलर तो आप शुरू कर सकते एक नहा बिजनस जिसमें आप एक शुरूरू करें चाहिए डिलर शिप हो फ्रेंचाइजी हो एक्सक्लूजी फ्रेंचाइजी थोड़े बड़े शूरूम होते हैं और अग्रशाइजाजी होता है मैंने आपको डिलर Das sucking के बारे मताया एक्सक्लूजी फ्रेंचाइजी उर मास्टूजी की जानकारी आपको इन बोर्ड पर दिये हो एन नमबर पर मिल सकती है, 921144480, 921003773, आप इस नमबर पर कॉल करके, फ्रेंचाइजी या डिलर्शिप की जानकारी, एक्स्क्लोसिफ स्टोर की जानकारी, सब कुछ आप ले सकते हैं, फ्रेंड्स, बिजनस में बहुत इंपॉर्टेंट है, कि अगर आप सही तरीके से प्लाइनिंग करते हैं, तो आप एक अच्छे बिजनस के साथ, अच्छी कंपनी के साथ, अच्छे प्रोडक्ट के साथ, अच्छी इंडस्ट्री में, फिचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी के साथ, बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं, इसके लावा फिर भी आपके मन में कोई प्रश्ण हो, तो आप कॉमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं, कोई भी इंफॉर्मेटी वीडियो मिस ना हो, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, स्वस्त रहें, मस्त रहें, मैं डॉक्षर अमित्माईश्वरी, आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूँ, जै हिंद, जै भारत